प्यार को इसी सिद्धत से परिभासित करने वाली हसीन दिल्रुबा इसक की एक और जुनून दास्ता लेकर फिरा पहुंची है पिछली वार जब बै आये थी तो उसके एक आसिक नील को जान कवानी पड़ी थी तो दूसरे आसिक और पदी रिसब सक्सेना और फिरिसु को अपना हाँ तो आईए दोस्तों आज हम एक्स्प्लेन करने वाले हैं फिर आई हसीन दिल्रुबा मूबी को करते हैं और वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके नॉटिफिकेशन वेल को ओल्फर कर दीजे ताकि मूवी और वेब सीरीज का जहांबर की न्यूट की द्वारा बताया जाता है कि आगरा में यमना नदी में खूनी मकरमच घूम रहे हैं और फिर थोड़ी देर के बाद हम अवी मन्यू नाम के एक आदमी को देख पाते हैं जो कि एक कमपाउंडर है और वो अपने एक मरीज का इलाज करने के लिए यहां पर आया था और मालूम चलता है कि दरसल में रानी भी इसी घर में रहती है थोड़ी दिर के बाद रानी यहां पर आती है और अवी मन्यू जो है वो उसे बड़े ही प्यार से देखने लगता है अवी मन्यू जो है वो रानी को पसंद करता है तो वही रानी जो है वो अपने ब्यूटी पार्लर के लिए निकल जाती है लेकिन उसकी कुछ फेस की डमीस जो है वो यहीं पर रह जाती है तब अवी मन्यू उन्हें देने के लिए दोड़ता हुआ रानी के पार्लर पहुँच जाता है जहाँ पर कि उसकी हालत पूरी तरह से टाइट हो चुकी थी यहाँ पर रानी उसे थेंक्यू कहती है और बाद में उससे कहती है कि वो थोड़ी दिर के बाद बाद करेगी क्योंकि उसे पार्लर में कुछ अरजेंट काम है तो अब रानी जो है वो अपने पार्लर में बिजी हो जाती है लेकिन अभी मन्यू कहीं नहीं जाता है बलकि रानी के पार्लर के बाहर ही बैटा रहता है बारिस होने लगती है लेकिन फिर भी वो बहीं पर बैटा था रानी जब उसे इस तरह यहां पर बैठा हुआ देखती है तो वो तुर और तब ही आपर इंट्री होती है रिसू भाया की जो कि यहीं से निकल रहे होते हैं और उन्होंने अपने प्यार को बचाने के लिए अपना हाथ तक कटबा लिया था तो अब मालूम चलता है कि रिसू ने पुलिस की आँखों में खुद को मरा हुआ साबित करके अपने प्यार रानी के साथ सहर से भाग कर आगरा में लुका छुपी की जिन्दगी जी रहा है तो रिसू और रानी हमेशा के लिए एक होने के लिए यहां अपनी पहचान छिपा कर अलग-अलग जिन्दगी काट रहे हैं इनकी कोसिस है कि भी किसी तरह से थाइलेंड भाग जाएं इसलिए रिसू जो है वो एक ट्रेवल एजेंट गुड़ू नाम के आदमी के पास जाता है तो यहां पर रिसू ने गुड़ू से जुगार कर लिया था गुड़ू कहता है कि दो महीनों के बाद बो दोनों ही थाइलेंड में पहुँच जाएंगे तो वही रिसू जगह पर रहता है उस जगह की मकान मालकिन जो है बो पूनम है और पूनम जो है बो रिसू से प्यार करती है और किसी तरह से उसके साथ जिसमानी रिस्ते भी बनाना चाती है इसलिए रिसू जो है वो हमेशा पूनम से दूर रहने की कोसिस करता रहता है जिसके अगले दिन रिसू जो है वो रानी से मिलता है वो उसे ट्रेवल एजन्ट गुड्डू के बारे में बताता है कि वो दो महीनों के बाद थाइलेंड पहुँच जाएंगे तो वहीं रानी अभी मन्यू के बारे में रिसू को बताती है कि अभी मन्यू जो है वो उसके प्यार में पूरी तरह से पागल हो चुका है जिसके बाद हम अभी मन्यू को देख पाते हैं लेकिन वहां रानी नहीं आती है वो तो दरसल में रिसु के सान्थ रंग रलिया मना रही होती है तो अभी मन्यू को इंतजार करते हुए काफी समय हो चुका था नो बच चुके थे रानी नहीं पहुँछती है इसलिए अभी मन्यू तुरंदी रानी के यहाँ पर पहुंचता है रानी यहाँ पर अभी मन्यू से माफी मांगती है लेकिन अभी मन्यू कहता है कि माफी मत मांगो बलकि अगले फ्राइडे फिर से उसके साथ पिच्चर देखने के लिए चल देना जिसके बाद एक मार्केट में रानी और रिसू मिलते हैं रानी रिसू को सब कुछ बता देती हैं कि आज ऐसा सब कुछ हुआ है लेकिन तभी जब वो बात कर रहे थे तभी यहां एक चोर आता है और वो रानी के पर्च को लेकर भागने लगता है रिसू उसका पीछा तो करता है लेकिन जब बीच में उसे पुलिस दिख जाती है तो वो बहाँ से भाग जाता है और पुलिस में यहाँ पर कोई और नहीं बलकि इंस्पेक्टर किसोर होते हैं वो लोग उस चोर को पकड़ने लगते हैं बात में वो रानी का एड्रिस पता करके रानी के यहाँ पर जाते हैं दरसल में उन्होंने उस चोर को पकड़ लिया था इसलिए बो यहाँ पर रानी का पर्स बापस करने के लिए आये थे लेकिन अब इंस्पेक्टर किसोर को सक है कि रिसू जिंदा है मरा नहीं है और बो दो रिसू नए इंस्पेक्टर किसोर को देख लिया था इसलिए बो यहाँ से भाग निकलता है उसे मालूम चल चुका था कि पुलिस वाले जो है वो रानी का पीछा कर रहे हैं और उसके उपर नजर भी बनाए रखे हैं इसलिए बो अपने मोवाइल से सिम को निकाल कर कांटेक्ट नहीं हो पाता है फिर बात में रिसू ही रानी से कांटेक्ट करता है वो से बताता है कि पुलिस वाले जो है बुनके पीछे पढ़े हुए हैं और हर जगे पुलिस वाले फैले हुए हैं क्योंकि पुलिस वालों को हमारे उपर सक हो गया है और ऐसा भी हो सकता है कि पुलिस बाले अगले दिन तो मैं पुलिस टेशन बुला लेते हैं जहांबर की इंस्पेक्टर के सोर जो है वो रानी से पूस्टाच कर रहा था वो रानी से कहता है कि हमने तुम्हारी कॉल हिस्ट्री को निकलवाया है पता किया है कि तुम एक लड़के से काफी देर तक ब वो रानी को बताते हैं कि इस केस को अब वो समहले वाले हैं और साथ में वो रानी को ये भी बताते हैं कि नील उसका भतीजा है और मैं उसका चाचा हूं तो वो रानी से कहते हैं कि अब ये केस जो है वो परसनल हो चुका है और उसकी एक गंदी आदत है कि वो किसी के भी से बात करती है और तुम जिससे बात करती हो वो अकसर ट्रेवल एजेंट के पास क्यों जाता रहता है लेकिन रानी कहती है कि उसे कुछ भी नहीं मालूम है तब मौन्टू जाज़ा कहते हैं कि हमें बहुत अच्छे से मालूम है कि रिसू जो है बो यहीं पर है और वो था कि पुलिस बाले उसे ढून रहे हैं एक दिन रिसु देखता है कि ट्रेवल एजेंट गुड्डू को भी पुलिस बालों ने अरेस्ट कर लिया है जो ने थाइलेंड पहुंचाने वाला था अब वो खुद ही पुलिस स्टेशन में पहुंच चुका है अब पुलिस बाले जिस पर की पुलिस समझ जाती है कि वो कुछ छिपा रहा है इसलिए पुलिस बालों के सामने जाकर कह देती है कि वो इस आतमी को नहीं चानती है और तब पुलिस बाले यहां से चले जाते हैं पुलिस बालों को साइद इसलिए कुछ नहीं बताया क्योंकि जो पुलिस बाल जिनकी जीने का सपना देखा था वो पूरी तरह से खत्म हो चुका है गुड़्डू ट्रेवल एजेंट वाला जो है वो पकड़ा गया है और मॉन्टू चाचा जो है वो उनके अगर ये प्लान सक्सेस्पल हो गया तो पुलिस बाले तुम्हें कभी भी नहीं ढूडेंगे और वो आराम से यहां से निकल जाएंगे तो अगले फ्राइडे अवी मन्यू रानी फिल्म देखने के लिए जाने वाले थे अवी मन्यू थेटर के बाहर रानी का इंतजार कर रहा था तो रानी यहां पर पहुँच जाती है और उसे देखकर अवी मन्यू खुस हो गया था साथ ही यहां पर रानी ने अवी मन्यू को साधी के लिए भी पिर्पूस कर दिया था जिस पर की अभी मन्यों तो पूरी तरह से हैरान रह चुका था दरसल में यही रानी का प्लान है कि वो पुलिस वालों को डिस्ट्रेक्ट करने के लिए अभी मन्यों से साधी कर ले लेकिन ये चीज कहीं न कहीं रिसू को अच्छी नहीं लगी थी उसने रानी को समझाया भी था कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए लेकिन अगले तीन दिन के बाद यहाँ पर अभी मन्यों रानी की साधी थी दोनों की साधी हो जाती है और यहाँ पर रिसू भी मौजूद था कहीं न कहीं रिसू को बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था कि उसे के आँकों के सामने वो अपने बीबी की साधी होता हुआ देख रहा है अभी मन्यों रानी के नजदी काने की कोसिस कर रहा था लेकिन रानी तो सिर्फ और सृफ रिसू को चाहती है इसलिए वो उसके साथ हम बिस्तर नहीं होना चाहती है इसलिए वो यहाँ पर अभी मन्यू को समझाती है कि उसने उससे सर्फ साधी की है और वो अभी कोई जिस्मानी रिस्ता नहीं रखना चाहती है क्योंकि वो अभी भी रिसू को नहीं भूल पाई है तब यहाँ पर अभीमन्यू बताता है कि बच्पन में ही उसका परिवार के सारे लोगों की डैथ हो चुकी थी तब से ही अभीमन्यू अकेला है तब से अभीमन्यू जो है वो यहाँ पर रानी के नजदी कानी की कोसिस तो करता है लेकिन वो कोई जित नहीं करता है उसे ऐसा लगता है कि किसी ना किसी दिन तो रानी भी उसके प्यार में पिखल जाएगी और एक रात रानी जो है वो अभी मन्यू को पंडित जी की बुक के बारे में बताती है जिनकी रानी जो है वो बहुती बड़ी फैन है उसने दिनेज पंडित की सारी बुक पड़ी है लेकिन अभी मन्यू ने उनकी कोई भी बुक नहीं पड़ी है यहां दूसरे तरब पूनम जो है वो रिसू के नजदीक आने की कोसिस कर रही थी और जब वो पास आ रही थी तब दूर से रानी ने सब कुछ देख लिया था जिसके बाद यहां पर रिसू जो है वो दोड़ता हो रानी के पास आता है वो से समझाने की कोसिस करता है कि पूनम जो है उसके पीछे पड़ी हुई है और उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है लेकिन यहां पर रानी जो है वो रिसू को एक दो बात सुना कर अपने घर पहुँच जाती है जहां पर कि वो बहुत सारी सरा पी लेती है और नसे की हालत में रात को वो अभी मन्यू को सब कुछ बता देती है जाने अन जाने में यहां पर रानी ने अभी मन्यू को बता दिया था कि रिसू जिन्दा है उससे पूनम प्यार करती है और धोका तुम्हें मिल रहा है और यह सारी बाते तो अभी मन्यू के डारेक्ट दिल पर लगी थी अगली सुDoes जब होती है तो यहां पर अभी मन्यू रानी से रिसू के पास कॉल करके मिलवाने के लिए कहती है रानी ऐसा ही करती है तब वो लोग एक میले में मिलते हैं जहां पर गजुले पे वेटकर बोस अभी लोग बात कर रहे थे बताता है कि बो उनकी मदद करी गा और थाइलंड जाने में मोन की पूरी तरह से היलप भी करी करेका दिए कि तुम्हें धोका मिला है इसके बाब जो तुम हमारी मदद क्यों कर रहे हो जसपर की अभी मन्यू कहता क्लिनिक ले जाता है, जहां पर कि वो पुलिस से बच सकता है और यहां पर सेफली रह सकता है। वो कहता है कि दो दिनों के बाद वो उनके पासपोर्ट और टिकिट्स का इंटजाम कर देगा और वो ने थाइलेंड पहुँचा तो यहां से अभी मन्यू के जाने के बाद तुरंत बाद ही पूनम आती है पूनम को यहां का पता लग चुका था क्योंकि वो उसका पीछा कर रही थी यहां पर रिसू जो है वो पूनम को किस करता है और वो उससे कहता है कि वो उससे एक महिने के बाद मिलेगा यह सुनने के तो पूनम खुसी-खुसी यहां से चली गई थी उसके जाने के तुरंत बाद ही यहांपर ललन नाम का एक आदमी आता है यह कौन है थोड़ी देर में पता लग जाएगा और इसके जाने के तुरंत बाद आता है अभी मन्यू अभी मन्यू यहांपर रिसू को खाना देने के लिए आये था जिसके बाद बोग्रात करने लगते हैं और उन दोनों की बातों से रिसु को मालूम चलता है कि अभी मन्यू जो है बुराने की प्यार में पूरी तरह से पागल है और अभी मन्यू को यहां पर बताता है कि एक जमीन के सलसले में उनकी उनके चाचा से ही है तब यहाँ पर अभी मन्यू की एह वर रेता है लेकिन अभी मन्यू यहां पर रिसू के ऊपर और यही पर लाग फिसकानी को लेकर कुछ नहीं के ले वह रानिवार यहां पर नहीं के वह सुरा के उसक्स से द्खोड़ विर्ण माफ नहीं किया है और सांथ ही अभि मन्यू अपने बारे में भी कुछ चीजे रिवील करता है वो बताता है कि उसने तो अपनी फैमिली को भी नहीं चोड़ा है मतलब कि यहां पर अभी मन्यू ने अपनी फैमिली को भी खुद ही मारा था बहां दूसरी तरफ रिसू जो है वो उस जगे से बाहर निकला आया था और रात को हम अभी मन्यू और रानी को देख पाते हैं और अभी मन्यू के घर पर हम पंडित का बहुत बड़ा भक्त है और उसने भी दिनेश पंडित की सारी की सारी बुक पढ़ रखी है तो प्लानिंग क्या करनी है रानी जो है वो उसी बुक के आधार पर करती है लेकिन अब अभी मन्यू को उन बुक के बारे में सब कुछ मालूम है तब यहां पर अचान पती उसे जान से मार देगा और यहां पर रानी ने उन्हें बता दिया था कि रिसू जिंदा है और अभी मन्यू उसे भी मार देगा रानी ने यहां पर मॉन्टू चाचा को यह भी बता दिया था कि अभी मन्यू नहीं अपनी फैमिली को भी मारा है वह एक नंबर का साइको मिली है और उन्हें ऐसा लग रहा है कि ये लास साइद रिसू और अभी मन्यू की होगी इसलिए यहां पर रानी को पहचान करने के लिए ले जाया जाता है लेकिन जो दो लोग मारे गए हैं वो पूरी तरह से जल के मर चुके हैं इसलिए उनके बारे में कुछ भी पता नहीं लगाया जा सकता लेकिन यहां पर अभी मन्यू का सूट केस और पूनम की स्टिक थी जिससे कि यहां पर रानी को तो मालुम चल गया है कि कौन दो लोग मारे गए हैं जिसमें पुलिस बालों को ऐसा लगता है कि यह सब कुछ रानी की वजह से हुआ है इसलिए बो लोग रा में जूटी कवर फैला देते हैं कि लॉक अप में रानी की बुरी तरह से पिटाई हो रही है और यह सारी न्यूज कहीं न कहीं रिसू ने भी देख ली थी इसलिए अपने प्यार को बचाने के लिए वो एक वीडियो रिकॉर्ड करता है जिसमें उसने कहा था कि वो पुलि सरेंडर करतेगा और यही सारी प्लानिंग मौन्टू चाचा ने की तो यहाँ पर मौन्टू चाचा ने फिर से प्लानिंग कर ली थी कि जब रिसू जो है जब वो रेलबे ब्रिज पर आएगा तो उसकी पुलिस की टुकड़ी जो है वो से घेर कर पकड़ लेगी तो अब मौन्टू चाचा अकेले ही रानी को रिसू के पास जाने के जोड़ देते हैं जैसे ही रानी रिसू के पास पहुँचती है तो वो रिसू से कहती है कि हमें यहाँ से भाग जाना चाहिए और लेकिन तभी मौन्टु चाचा की पुलिस की तुकडी जो है वो उनकी नस्दीक पहुँचने लगी थी लेकिन वो एक जगे पर रुक चुके थे तभी यहाँ पर एक पुलिस बाला जो है वो आ गया आता है और मालुम चलता है कि यह कोई और नहीं बलकि अभी मन्यू था अभी मन्यू यहाँ पर रिसू से कहता है कि अगर रानी मेरी नहीं उसकी तो वो किसी की नहीं होगी वैसे भी वो दोका देने वाले लोगों को छोड़ता नहीं है यहाँ पर उसने रानी के उपर गन तान दी थी लेकिन तब ही यहाँ पर रिसू और अभी मन्यू के बीच में जड़ब हो जाती है और जो गन जो है वो रानी के हाथ लग चुकी थी लेकिन तब ही रानी के पैर विसल जानी की वज़े से अभिमन्यू दोनों को ही बिरिस से नीचे यमन नदी में फैकने की कोसिस कर रहा था और यमन नदी में तो खूनी मगर मचते रहे हैं मतलब कि अगर उसमें कुई भी गया तो उनकी जान जाना तो एकदमते है लेकिन इस जड़फ में कुछ ऐसा होता है कि वो तीनों ही यमुना नदी में गिर जाते हैं पुलिस वाले तुरंत ही यहाँ पर आते हैं और वो समझ चुके थे कि यह तीनों की जान जाना तो एकदम ते है क्योंकि आये दिन यहाँ पर मगरमस तेर रहे थे सर्च आपरेसन टीम को बुलाया जाता है और इन सभी को सर्च भी किया जाता है लेकिन इनका नामोनिसान यहाँ पर नहीं था यहाँ पर किसी का अगर नामोनिसान था तो वो सिर्फ और सिर्फ मगरमस थे बात यहां तक पहुचाए थी कि यह केस बंद होने वाला था लेकिन तभी मॉन्टू चाचा बताते हैं कि अभी यह केस बंद नहीं होगा क्योंकि मॉन्टू चाचा को इन तींओ के बारे में बहुत सारी चीज़े मालूम चल चूगी दुर्टा कि अगर यह तीनों पकड़े जाते तो इन तीनों का अरेश्ट होना तो एक दम तैथा अगर जिए मर जाते हैं और फिर जिंदकी जीते हैं तो यह लोग आजाद हैं वो बताते हैं कि अभी मन्यू की क्लीनिक की सामने वाली सौप से उन्हें सिसी टीवी के द्वारा ललन नाम मतलब की ललन मारा गया जिसके बाद बात आती है पूनम की पूनम को भी उसी सीटीवी के द्वारा देखा गया कि वो अभी मन्यू की क्लीनिक आए थी बहां पर बो रिसूसे मिली थी लेकिन उसके बाद बो भी गायब है और जो दो लोग मारे गये हैं वो कोई और नहीं ब वो अभी मन्यू और रिसू के तो बिल्कुल भी नहीं हैं जिसके बाद अभी मन्यू के घर के सिसीटीवी फुटेज के द्वारा उन्हें मालूम चला कि साथ बज़े के आसपास अभी मन्यू और रानी जो है वो घर पहुँचे थोड़ी दिर के मतलब की 15 मिनिट के बाद ह एक आदमी और जो है वो अभी मन्यू के घर पर पहुँचा दस बज़े के आसपास रानी जो है वो रोते हुए अबला नारी की तरह पुलिस टेशन पहुची तो रानी के यहां से जाने के बाद रिसू और अभी मन्यू जो है वो एक स्कूटी से बाहर निकले तो उस समय ज इसके बाद कुछ महीने बाद हिमाचल प्रदेश का सीन दिखाया जाता है जहां पर कि हम रानी को देख पाते हैं जो की काफी उदास बैटी हुई थी वो अपना इंसिडेंट याद करती है कि जब वो लोग पानी से बाहर निकले तो रानी और अभी मन्यू ही बच पाए थ होती है तब ही एक बच्चे की कॉपी में दिनेश पंडित के कुछ लाइने लिखी थी और कहीं ना कहीं यह लाइन साइध रिसू की थी दूसरी तरफ हम बिहार में मौन्टू चाचा को देख पाते हैं जिनके पास दिनेश पंडित की मगर मच का सिकंजा वाली बुक पहु यमना निदी के पास पहुँचे बहुत सारा मास लेकर और यमना निदी में हर दो किलोमीटर पर उन्होंने इस मास को फैका उन्हें बहुत अच्छे से मालूम है कि मगर मच जो है वो हर दो किलोमीटर पर मास पटकने से वो और भी दूर जाती जाती है इस तरह से उन्होंन जैसे की प्लानिंग की थी उसी तरह से तीनों ही ब्रिट से नीचे यमुना नदी में कूद चुके थे क्योंकि अभी यमुना नदी में मंगरमच नहीं थी इसलिए वहां उन्हें कोई प्रॉबलम भी नहीं थी तो अब आगरी पन्ने पर लिखा था कि कहानी रोमांचक लगी जाता है जिसके बाद हमें तोता मेंना लवर्स पॉइंट दिखाया जाता है जो कि काफी खतरनाक है रानी जो है बुलकुल किनारे पर खड़ी हुई थी यहां से जश्ट नीचे जो है वो एक जरना बहता है और यहां पर रानी जो है वो अभी मन्यू से कहती है कि जब रिस के बारे में बताया जाता है दरसल मैं उस रात रानी और अभी मन्यू जब साथ में थे तो यहां पर अचानक से ही रिसू आ गया था और उसे देखकर यहां पर रानी का अचानक की पैर फिसल गया था जिस बड़े से उसका सर जो है वो टेवल से टकरा गया था जब उसे होस तो इन तीनों ने प्लान बनाया और यहां पर अभी मन्यू ने उन्हें मगरमच के सिकंजे की बुक के बार में बताया कि अगर हम इस बुक के हिसाब से चलें तो हम तीनों ही बच सकते हैं और हमारी जान जाने के बाद हम आजाद हो सकते हैं उस रात यह तीनों ही यमना नदी में कूदे थे लेकिन रिसू को प्रॉबलम हो रही थी क्योंकि उसका एक हाथ नहीं है यहाँ पर अभी मन्यू ने मौका देख़र जब मगरमच आ रही थी तो उसने रिसू का नकली हाथ निकाल लिया था जिस बज़े से यहां पर रिशू को मगर मंश निखा लिया था लॉस्का बढ़ा तो उसकी नहीं जिसके बाद वो इसी लबर पॉइंट से अपनी जान दे देती है और वहां से नीचे कूद जाती है मौन्टू पहल सनी यहां पर अभी मन्यू को अरेश्ट कर लिया था वो लोग फलाइट से उसे बापस ले जाने वाले थे यहाँ पर अभी मन्यू कहता है कि उन्हें उसकी लास नहीं मिली होगी उसे मालू है कि राने की लास नहीं मिलेगी तब एक और सीन दिखाया जाता है जब रिसु का हाथ निकल गया था और मगरमच आ रहा था उसने उस हाथ को मगरमच के मूँ में लगा दिया था जिस बजए से यहाँ पर रिसु जो है वो सही सलामत भाग गया था और इस दिन बच्चे की कौपी में दिनिस पंडित के जो लाइने लिखी थी वह रिशू नहीं लिखी थी क्योंकि रिशू अभी जिन्दा आए बात में मालूम चलता है यिए लवर पॉइंट से उस जरुणे के द्वारा रानी जो है वह नीचे तो गिर गई थी लेकिन वह मरी नहीं थी क्योंकि वह जिंदा थी वो यहां से नदी के द्वारा जो है वो कौने पर आ जाती है और कौने पर उसे रिशु मिलता है और एक बार फिर से वो दोनों एक हो जाते हैं जब यहां से अभी मन्यो को मांटुचाजा बापस ला रहे थे तब एक और चीज रिवील होती है और मालूम चलता है कि दिनेश पंटी दरसल में अभी मन्यू के पिताजी हैं और इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर खत्म होता है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप कोई वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नौटी पीसन बेल को आल पर कर दीजेगा ताकि आपके पास बैप सीरीज और मूविस का कॉंटेंट सबसे पहले आप तक पहुंच सके मिलते हैं गोर कमाल की वीडियो के साथ तब तक के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहे दन्यबाद जै हिंद जै भारत जै स्रीराम